नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Nuskha TV में। दोस्तों, मोटापे से परेशान लोग अपना वजन घटाने के लिए कई तरह की डाइट्स, एक्सरसाइज और दवाएं ट्राई करते हैं, लेकिन जब जाकर भी कोई फ़र्क नहीं नज़र आए तो सिर्फ निराशा ही हाथ लगती है। अगर आप बिना पसीना बहाए और बिना किसी स्पेशल डाइट अपना वजन घटाना चाहते हैं तो आज हम आपको सबसे आसान व कारगर तरीका बताने जा रहे हैं, जिससे आपको वजन घटाने में काफ़ी मदद मिलेगी। जी हाँ दोस्तों, वो तरीका है आइस थेरेपी। तो आइए जानते हैं आइस थेरेपी से कैसे वजन घटाना चाहिए। दोस्तों, क्या आप आइस थेरेपी के बारे में जानते हैं? अगर नहीं तो दुनिया के कई देशों में वजन घटाने के लिए आइस थेरेपी काफ़ी पॉपुलर हो रही है। जी हाँ, आइस थेरेपी एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें बर्फ़ को रगड़कर आप शरीर के कुछ खास हिस्सों में जमा चर्बी को कम कर सकते हैं। दरअसल बर्फ़ त्वचा के टिश्यूज़ को ड्राई करती है, जिससे उसमें जमा फैट बर्न होकर समाप्त हो जाता है और व्यक्ति का वजन घटने लगता है। आइए दोस्तों, अब जानते हैं कि बर्फ़ से कैसे कम होगी चर्बी। दोस्तों, एक रिसर्च की माने तो शरीर के कुछ हिस्सों में बर्फ़ रगड़ने से वहाँ की चर्बी धीरे-धीरे बर्न होने लगती है। बर्फ़ वहाँ के स्किन टिश्यूज़ को सिकोड़ती है, जिससे चर्बी खुद ब खुद कम होने लगती है। आइए दोस्तों, अब जानते हैं आइस थेरेपी लेने का तरीका क्या है। दोस्तों, याद रखें कि आपको बर्फ़ को त्वचा पर सीधे नहीं रगड़ना है, बल्कि बर्फ़ को किसी कपड़े में बांधकर उसको अपनी त्वचा पर रगड़ें। बर्फ़ को उस हिस्से में ज़्यादा रगड़ें जहां आपको अपनी त्वचा लटकती हुई दिख रही हो। दोस्तों, आइस थेरेपी के साथ-साथ आपको सही डाइट और एक्सरसाइज भी करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप अच्छा रिजल्ट चाहते हैं तो इस थेरेपी के साथ डाइट व एक्सरसाइज का भी ध्यान रखें। रोज़ाना 30 से 40 मिनट तेज़ गति से एक्सरसाइज करें, बैलेंस डाइट लें। इस रूल के साथ चलेंगे तो दो सप्ताह में निश्चित तौर पर आप दो से तीन किलो तक वजन अपना कम कर सकते हैं। तो ये था दोस्तों आइस थेरेपी से वजन घटाने का एक बेहतरीन तरीका। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। एक बार फिर आपसे मुलाकात होगी अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।